हेलो एवरीवन, आज हम यहाँ पर मनोविश्लेषणवादी आलोचना पर बात करेंगे, यानी साइको एनालिसिस जो है उस पर बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि मनोविश्लेषणवादी आलोचना पर तीन प्रकार के जो विद्वान हैं उन्होंने अपने अपने मत दिए हैं। सिगमंड फ्रायड जो हैं उन्होंने अपना मत दिया है, उसी प्रकार अल्फ्रेड एडलर हैं और कार्ल गुस्ताफ युंग है, यानी कि फ्रायड, एडलर और युंग, ये तीन विचारक हैं, इन आलोचक हैं, इनकी आलोचनाओं पर हम बात करेंगे। और अभी इस वीडियो में हम सिगमंड फ्रायड को कवर करेंगे और हमारे नेक्स्ट कुछ टाइम बाद आने वाली जो वीडियो होगी उसमें हम एडलर और युंग को कवर करेंगे। एडलर और युंग को विस्तार से हम अलग वीडियो में इसलिए कवर कर रहे हैं क्योंकि अगर हमने इसको इसी वीडियो में कवर किया तो कहीं ना कहीं आप में कन्फ्यूज़न क्रिएट होगी और ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट अगर कोई है मनोविश्लेषणवादी आलोचना को पढ़ने में तो उसमें सिगमंड फ्रायड आते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा विस्तार से हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। सिगमंड फ्रायड जो बात करते हैं मनोविश्लेषण, उसे साइको एनालिसिस कहते हैं, और एडलर जो बात करते हैं वो व्यष्टि मनोविज्ञान होता है, इंग्लिश में इसे इंडिविजुअल साइकोलॉजी कहते हैं, और युंग जो बात करते हैं उसे विश्लेषण मनोविज्ञान यानी एनालिटिकल साइकोलॉजी कहते हैं। तो इस प्रकार फ्रायड ने साइको एनालिसिस अपनी विचारधारा आलोचना का नाम दिया, उसी प्रकार एडलर ने इंडिविजुअल साइकोलॉजी और युंग ने एनालिटिकल साइकोलॉजी, ठीक है। तो साइकोलॉजिकल एनालिसिस पे आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। और सबसे पहले हम यहाँ पे समझते हैं कि जो मनोविश्लेषण है उसको इंग्लिश में साइको एनालिसिस कहते हैं और मनोविज्ञान का मतलब होता है साइकोलॉजी, ठीक है। और सिगमंड फ्रायड के बारे में जब हम बात करते हैं तो सिगमंड फ्रायड का टाइम पीरियड 1856 से 1939 है और ये मनोविश्लेषण शास्त्र के प्रवर्तन का श्रेय इन्हें दिया जाता है। और फ्रायड का जो जन्म है वो मोराविया में हुआ था 6 मई को 1856 में। और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं तो फ्रायड की ना बहुत सारी लेखन कार्य उन्होंने किए हैं, जिसमें से बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध जो हैं वो नाम ये दिए हुए हैं, जैसे इंट्रोडक्टरी लेक्चर ऑन साइकोएनालिसिस 1922 में, इसी तरह न्यू इंट्रोडक्टरी लेक्चर 1933 में, सिविलाइजेशन एंड इट्स डिसकंटेंट्स ये 1929 में, और इसी प्रकार the ego and the id और बियॉन्ड दी प्लेजर प्रिंसिपल्स ऐसे करके टोटम एंड टैबो आदि जो हैं theory the theory of sex आदि करके जो हैं, इन्होंने पुस्तकें विशेष जो हैं इनकी प्रसिद्ध हैं। ऐसे पुस्तकें इन्होंने लिखी हैं, सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है। हिंदी लैंग्वेज में लिखा हुआ है और इंग्लिश के वर्ड्स हैं, पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। आप इनके इंग्लिश में भी इनके नाम सामने लिख सकते हैं इनके, ठीक है? तो दो चार याद करना है, बाकी एग्ज़ाम परस्पेक्टिव से इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस दो चार नाम याद कर लेना, वो एग्ज़ाम में लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है? और फ्रायड द्वारा प्रयुक्त जो मनोविश्लेषण है साइकोएनालिसिस शब्द है, वो प्रयुक्त करते हैं वो। हम अभी थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो जो लिबिडो जैसा शब्द वो यूज़ करते हैं सिगमंड फ्रायड, जिसे हिंदी में काम चेतना कहते हैं, उस पर हम बात करेंगे। मेन बेसिकली जब आप फ्रायड को पढ़ेंगे तो सेक्सुअल डिज़ायर्स है ना, उसपर उस पर खुलकर बात करते हैं और कहीं ना कहीं उसी के माध्यम से अपना जो है मनोविश्लेषण है उसको समझाने का प्रयास करते हैं, तो उस पर हम बात करेंगे। जो फ्रायड है वो एडिपस ग्रंथि, इलेक्ट्रा ग्रंथि आदि इस पर भी बात करते हैं। तो ये सब चीज़ें हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और जैसे ये देखो, जो हमारे लिबिडो सबसे बड़ा, लिबिडो को ना वो सबसे बड़ा सच मानते हैं, यानी काम चेतना जो होती है वो सबसे बड़ा सच है, ऐसा फ्रायड मानते हैं। और एडिपस ग्रंथि वो होती है जैसे फ्रायड मानते हैं कि बच्चे बच्चे का सर्वप्रथम सबसे पहला जो भावना होती है माँ के प्रति होती है, और जिसमें पिता जो होता है उसका दुख का कारण बनता है। मतलब बच्चे को लगता है कि पिता की वजह से बच्चा माँ से दूर हो रहा है, तो इसी वजह से क्या होती है कि इडिपस ग्रंथि जो होती है उसमें गांठ सी पड़ जाती है, ठीक है। यानी कि उसके दिमाग में एक को मतलब कुंठा सी कह दो, वो मेंटली जो होता है वो मतलब पापा को दुश्मन मार बैठता है पिता को, ठीक है। और इसी तरह इलेक्ट्रा ग्रंथि जो होती है उसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रा ग्रंथि में लड़की जो होती है सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट अपने पापा की ओर होती है, ठीक है, पिता की ओर वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट होती है और वो पिता पिता के प्रति अपनी भावनाएँ सबसे ज़्यादा शुरू में रखती है। इसी तरह लड़का जो होता है वो अपनी माँ को आदर्श मानता है और माँ जैसी पत्नी की कामना करता है, ठीक है। इलेक्ट्रोएडिपस ग्रंथि फ्रायड जो होते हैं दोनों में ऐसी बातें करते हैं, जिसका हम आगे ना थोड़ा और ज़्यादा विस्तार से पढ़ेंगे। मैं जब सबसे पहले इन शब्दों से परिचित हुई थी तो मैं होम साइंस जो है उसमें परिचित हुई थी, क्योंकि बच्चे एक जन्म जो जन्मजात शिशु होते हैं उसके मन में उत्पन्न होने वाली जो भावना है उस पर हम बात कर रहे हैं, ठीक है।
और फ्रायड ना काफ़ी विस्तार से इन पर बात करते हैं। देखो, फ्रायड ने ना नित्यवाद पर बात किया है। नित्यवाद का अर्थ होता है कार्यकरण का दृढ़ संबंध, है ना। यानी फ्रायड यह मानते हैं कि भौतिक घटना के समान, जैसे भौतिक घटना होती है तो उसके पीछे कोई ना कोई छोटी मोटी घटना होती है, इसी तरह मानसिक घटना के पीछे भी कोई ना कोई कारण होता है, ठीक है। और जैसे भौतिक संसार में कोई कार्य बिना किसी कारण के नहीं हो सकता, वैसे ही मानसिक या हमारे मन में कोई जो व्यापार है, वो कोई घटना है, वो बिना कारण के नहीं होती है, ठीक है, उसके पीछे भी कारण होता है। और इसी को क्या बोलते हैं, फ्रायड ने नित्यवाद कहा है, ठीक है, सुचारित नित्यवाद पर बात की है। फ्रायड के चिंतन जो है उस पर जब हम बात करते हैं तो मनोविश्लेषण में मन की संरचना दो प्रकार की फ्रायड ने की है। मनोविश्लेषण जो है इन्होंने किया है, उसमें क्या है कि साइकोएनालिसिस जब इन्होंने किया है तो दो प्रकार के माने हैं। पहला जो माना है उसमें हम चेतन, अवचेतन और अचेतन पर बात करेंगे। चेतन को कॉन्शियस कहते हैं और अवचेतन को पूर्व चेतन भी कहा जाता है और इसे प्रीकॉन्शियस या सबकॉन्शियस कहा जाता है। इसी तरह अचेतन आता है, कुछ लोग अचेतन को अवचेतन भी कहते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना, आप इनके इंग्लिश वाले नाम याद रखो, कॉन्शियस, प्रीकॉन्शियस और अनकॉन्शियस, ठीक है। थर्ड स्टेज होता है अनकॉन्शियस वाला, अचेतन, ठीक है। और इस बुक में अब थर्ड वाले अनकॉन्शियस को अवचेतन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम फ्रायड को पढ़ते हैं तो हमें काफ़ी कुछ पता चलता है। जैसे मैं पहले आपको चेतन, अवचेतन और अचेतन बता देती हूँ, उसके बाद फिर हम इस पर और ज़्यादा विस्तार से डिस्कस करेंगे। देखिए, और जैसे हमने ये पढ़ा कि मनोविश्लेषण मन की संरचना दो प्रकार की होती है, एक चेतन, अवचेतन और अचेतन। उसी प्रकार दूसरी जो होती है वो होती है इड ईगो सुपर ईगो, यानी इदम अहम अति अहम, ठीक है, इदम अहम अति अधम अति अहम, ठीक है। तो कुछ दूर तक ये दोनों विभाजन एक दूसरे के बिल्कुल नज़दीक है, पूरक ही हैं, इसमें स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं होती। पहले उन्होंने ये ऊपर वाली जो है उस हिसाब से बांटा था, फिर उसके बाद उन्होंने चेंज करके इसको कर दिया, ठीक है। तो हम दोनों पे विस्तार से बात करेंगे। देखो, जैसे चेतन, अचेतन, अवचेतन पे जब हम बात करते हैं तो जैसे एक पत्थर है, ठीक है, उसका दो पार्ट जो है वो तो पानी में ढका हुआ है, ठीक है, और जो चेतन वाला पोर्शन है ना वो दिख रहा है, ठीक है। ऐसी मन, इंसान के मन की भावनाएं होती हैं। चेतन वो होता है जो इंसान जो कर रहा है और जो बाहर से दिख रहा है हमें देखने पर, ठीक है, वो चेतन मन होता है, कॉन्शियस माइंड होता है उसका, ठीक है। मतलब उसमें क्या होता है कि वो जैसा हमें दिखाना चाहता है हम उसे वैसा देखते हैं, सोच समझ कर कुछ करना, ठीक है, और उसे हम कहते हैं चेतन, यानी जो दिख रहा है सामने, ठीक है।
उसे हम चेतन कहते हैं, इसे हम चेतन कहते हैं। इसी तरह जो होता है अवचेतन या फिर हम प्री कॉन्शियस जिसे कहते हैं, यानी सपने जो इच्छाएं, ठीक है, मतलब इसी में ईडिपस ग्रंथि होती है। ईडिपस ग्रंथि के बारे में आपने पढ़ा है ना कि न्यू मतलब मन में जो कुंठाएं होती है, ईडिपस ग्रंथि होती है वो, ठीक है। तो कुछ ऐसी इच्छा जिसे हम दबा देते हैं, इसीलिए पानी के ऊपर नहीं दिख रही, वो अंदर हमारे मन के अंदर होती है, वो दिखती नहीं है। ऐसी इच्छाएं होती हैं जो हम दबा देते हैं अवचेतन मन में या फिर हम प्रीकॉन्शियस जो होती है माइंड में चली जाती हैं, जो बाद में चेतन मन में आ जाती हैं और बाद में पूरी भी हो सकती हैं, ठीक है। प्रीकॉन्शियस जो होती हैं वो क्या होती हैं कि हो भी सकती हैं पूरी और नहीं भी हो सकती, ठीक है, उसे कहते हैं। और अचेतन जो होता है यानी कि जो अनकॉन्शियस होता है वो काम चेतना, सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं। मतलब ये इतना, ये इच्छा को बहुत ही ज़्यादा, ये इच्छाएं हमारे अंदर तीव्रता से आती हैं और अगर इन इच्छाओं को दबा दिया जाता है तो वो अनकॉन्शियस मन में चली जाती हैं और ऐसी इच्छाएं काम चेतना ही होती हैं। और फ्रायड कहते हैं कि ये ऐसी इच्छा दबा दी जाती हैं और फिर ये ना अपना चेहरा बदल कर आती हैं और अचेतन को हम भी नहीं जान पाते। जैसे सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं किसी के, ठीक है, और वो पूरी नहीं हो पाती, ठीक है, तो वो क्या होता है कि कई बार रेपिस्ट के रूप में वो बनकर आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें, ये क्योंकि फिर उसमें क्या होता है कि वो अचेतन वाला जो अनकॉन्शियस माइंड में वो किसी का रेप कर डालता है, ठीक है, ऐसे मतलब ऐसी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। और ये चीज़ें इन्होंने डिस्कस की है। या और जब आप प्रीकॉन्शियस में पढ़ते हो, मतलब कोई सपना देखता है और उस सपने को पूरा करना चाहता है और कई बार वो बहुत हार्ड वर्क करता है, वो I S I P S बनना चाहता है या फिर वो पीएचडी करना चाहता है, तो वो वो कड़ी मेहनत करते हैं तो कई बार वो पूरी हो भी जाती है और कई बार वो नहीं भी होती है, तो वो प्रीकॉन्शियस वाले में आ जाती हैं, ठीक है। और फ्रायड कहते हैं कि किसी व्यक्ति को समझना है तो अचेतन अवचेतन मन को समझो, यानी जो बाहर से चेतन मन दिख रहा है वो नहीं, बल्कि जो उसका प्रीकॉन्शियस और अनकॉन्शियस है ना, उसको माइंड है उसको समझो, तभी तुम किसी व्यक्ति को असली में समझ पाओगे। यहाँ पे चेतन अचेतन अवचेतन आपने पढ़ लिया। अब हम पढ़ते हैं जो दूसरा वाला था इड ईगो सुपर ईगो, ठीक है। तो इड यानी कि जो होता है उसमें वासनाएं इच्छाएं होती हैं, ठीक है। इसमें क्या होती है, वासनाएं और इच्छाएं होती हैं और ये प्राकृतिक हैं, ठीक है। सभी व्यक्ति में कुछ वासनाएं डिज़ायर्स होती हैं और ये पैदाइश होती हैं, अनुवांशिकता से प्राप्त होती हैं और बदलती रहती हैं और ख़त्म नहीं होती, लेकिन ये ठीक है ख़त्म नहीं होती, बदलती रहती हैं।
और ये हम अवचेतन ही है ये, ठीक है? अवचेतन क्या है? यानी कि अनकॉन्शियस ही होती है ये, ठीक है? जिसे अचेतन आपने पढ़ा है अभी। और पशु पक्षी, मनुष्य सभी में होती हैं इस तरह की इड, ठीक है? इच्छाएँ होती हैं, वासनाएँ सभी में होती हैं। इसी तरह ईगो पढ़ने से पहले आप सुपर ईगो पढ़ लो कि जो सुपर ईगो होता है वो संचित सामाजिक मान्यताओं का प्रतीक होते हैं। यानी नैतिक मन, संस्कारी मन होता है। मतलब जो हमारे मन में तीव्र से कोई इच्छा जागे और हम उसको दबा दें, ठीक है? और तो वो समाज के अनुकूल ही मतलब आचरण करे तो उसे सामाजिक मान्यता का प्रतीक मान लेते हैं। नैतिक मन होता है, ये संस्कारी मन होता है और नैतिक मूल्य जिसे जैसा मिलना चाहिए उसी अनुरूप कार्य करता है वो एकदम आदर्श हंड्रेड परसेंट नैतिक जो मन होता है वो सुपर ईगो में आता है। और इसमें हम अच्छा इंसान कह सकते हैं या प्राकृतिक इच्छा ज़ोर डालती है और यह उस इच्छा को रोक लेती है। सुपर ईगो जो होती है वो इस इच्छा को रोक लेती है, ठीक है। यानी इड जो होती है वो इस पर ज़ोर तो डालती है लेकिन ये रोक लेती है, ठीक है। तो वो जो होती है वो सुपर ईगो होती है। मतलब वो जो बचपन से कोई डिज़ायर होती है वो सोचती कि मतलब नहीं ऐसा करते हैं तो वो उसको रोक लेती है, कहती है नहीं मतलब ये गलत है, ऐसा मत करो, ठीक है, आदर्श रूप बन जाता है, तो वो होती है। इसी प्रकार जब आप फिर ईगो को पढ़ते हो तो ईगो क्या होता है, इड यानी इदम और सुपर ईगो, इदम और जो आपका सुपर ईगो को इंग्लिश में कहते हैं अति अहम, ठीक है। इदम और अति अहम को जब जोड़ दिया जाता है तो अहम बनता है, ठीक है। और यानी इड और सुपर ईगो को जोड़ने से उन दोनों में बैलेंस बनाकर जो चलता है वो ईगो होता है। अहम को हम चेतन मन कह सकते हैं, ठीक है। ये जो हमने चेतन अवचेतन यानी जो बाहर दिख रहा है, ठीक है, पानी का वो पत्थर का वो टुकड़ा जो बाहर दिख रहा है वो चेतन मन था, तो इसे हम अहम को, ईगो को हम चेतन मन कह सकते हैं जो बाहर दिखा। और यह मन अहम जगत और अवचेतन के मध्य मध्यस्थ की भूमिका अदा करता है, ठीक है। क्या ये बाह्य जग, जगत है और जो अवचेतन है के बीच में बैलेंस का काम करता है, और इड और सुपर ईगो के बीच में संघर्ष कर, यानी ऐसा करना चाहिए, नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, करना चाहिए, नहीं कर, नहीं करना चाहिए के बीच में व्यक्त कर देता है। मतलब उसके बीच में संघर्ष कर जो हम व्यक्त कर देते हैं वह मन, वह मन ईगो होता है, ठीक है। सहज प्रवृत्तियों पर नियंत्रण रखता है और परिस्थिति, परिवेश और देश काल की अनुकूलता प्रतिकूलता देकर निर्णय करता है ये।
कि किसे कब संतुष्टि प्रदान करें, ठीक है। ईगो जो होता है वो सब कुछ बैलेंस कर कर ऐसा निर्णय करता है। जो संतुष्टि के योग्य नहीं होती उसका ये दमन कर देता है, ठीक है। फिर ये अपना दिमाग चलाता है और जो उसे लगता है कि नहीं ऐसा नहीं करना है, फिर वो उसको ख़त्म कर देता है, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं। अब कुछ कुछ बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता दूं जो, हाँ यहाँ पे देखो सिगमंड फ्रायड जो बात करते हैं, एक तो आपको ये समझना होगा कि जैसे फ्रायड कहते हैं कि सामान्य धारणा है कि यौन भावना जो होती है, सेक्सुअल डिज़ायर जो होती है, यौन काल में यानी जब एडल्ट होते हैं तब उत्पन्न होती है, ठीक है, प्यूबर्टी पीरियड में उत्पन्न होती है, ऐसा साइंस मतलब मानते हैं। लेकिन हाँ, जो फ्रायड होते हैं वो कहते हैं कि ये धारणा सही नहीं है। सही बात ये है कि यहाँ पे लिखा हुआ है प्रॉपर, ठीक है, और सही बात ये है कि यौन भावना मानव जन्म के साथ ही उत्पन्न हो जाती है, ऐसा फ्रायड मानते हैं। जैसे दूध जो दूध होता है, दूध पीने के लिए बच्चा माँ का स्तन चूसता है, तब वह यौन आनंद का, का रूप ही है। फ्रायड मानते हैं कि बच्चे की यौन भावना सर्वप्रथम माँ के प्रति उद्दीप्त होती है और बहुत बार पिता को वह अपना प्रतिस्पर्धी मान लेता है, किंतु भयवश वह अपनी कामेच्छा की तृप्ति नहीं कर पाता है, ठीक है, ऐसा फ्रायड कहते हैं। अब हम इडिपस ग्रंथि के बारे में बहुत देर से पढ़ रहे थे, तो उस पर बात करते हैं कि मन में एक मनोग्रंथि पैदा होती है, इसे हम, जिसे हम इडिपस ग्रंथि कहते हैं। इडिपस के पीछे ना एक कहानी है। इडिपस नाम का एक लड़का था, राजकुमार था, उसने अनजाने में अपने पिता को मारकर माँ से शादी कर ली थी। उसी के नाम पर इस ग्रंथि का नाम है वो इडिपस पड़ा, ठीक है। इडिपस ग्रंथि के कारण माँ के प्रति जो यौन आकर्षण है उसकी अतृप्ति, ठीक है, वो हमें देखने को मिलती है। फ्रायड की मान्यता यह है कि एडिपस ग्रंथि जीवन में मनस्ताप यानी न्यूरोसिस का कारण बनती है। क्या फ्रायड कहते हैं कि एडिपस जो ग्रंथि होती है यानी इच्छा जब पूरी नहीं हो पाती तो वो न्यूरोसिस का कारण बनती है, ठीक है, जिसका निराकरण यानी इसका निरा इसका निवारण नहीं होता तो ना होने पर जीवन में व्याधियाँ उत्पन्न होती हैं, कठिनाइयाँ उत्पन्न होती हैं। प्रश्न उठता है कि मनस्ताप किसे कहते हैं, तो फ्रायड का उत्तर है कि मनस्ताप एक प्रकार की नर्वस रोग है, नर्वस डिसीज है, जो जीवन में अतृप्त भावना, कुंठा या मैं एल एडजस्टमेंट के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। जो व्यक्ति की मन की भावना नहीं पूरी हुई उसकी वजह से जो उत्पन्न होती है वो ही कुंठा है, ठीक है।
अब हम आगे जब फ्रायड को पढ़ते हैं तो हमें दो चीज़, चीज़ें और पता चलती हैं, जो देखिए मैं बताती हूँ आपको। जैसे जो फ्रायड होते हैं वो कहते हैं कि सेक्स बहुत व्यापक अर्थ संदर्भ में वाची शब्द है, ऐसा फ्रायड मानते हैं। और यौन क्रीड़ा से आनंद की प्राप्ति होती है, उसकी परिणति सन मतलब जो व्यक्ति होता है सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं और उसकी सेक्सुअल डिज़ायर का एट the end जो रिज़ल्ट हमें निकलता है वो होता है कि मतलब वो दंपत्ति जो होती हैं वो संतान को जन्म देती हैं, ठीक है। और मनुष्य में दो प्रबल किंतु सहज प्रवृत्तियाँ होती हैं। एक तो आत्मरक्षा की प्रवृत्ति, मतलब इंसान में ना दो इच्छाएँ जो हैं सबसे ज़्यादा, एक तो सेल्फ अपने आप को बचाने, रक्षा की प्रवृत्ति सबसे ज़्यादा होती है, मतलब इंसान क्या होता है अपने आप को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाता है, ठीक है। और दूसरा ये जो प्रजनन या परीक्षण की प्रवृत्ति होती है, ठीक है। तो इसमें आत्मरक्षा की प्रवृत्ति का प्राय कभी कभार ही बाधित होती है, मतलब आत्मरक्षा वाला जो होता है कि अपने आप को बचाना, और ये तो बहुत, इसमें तो बाधाएँ बहुत कम आती हैं, लेकिन जो प्रजनन प्रवृत्ति है उसमें बाधा बा, बाधित होकर कुंठित हो जाती है व्यक्ति में, है ना। और कारण उसका यही होता है कि सभ्यता और संस्कृति के नियम नैसर्गिक काम इच्छा की स्वच्छंदता तृप्ति में बाधा डालते हैं। यानी कि जो सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं उसके बीच में आड़ा, उसमें प्रॉब्लम्स क्या आती है, सभ्यता और संस्कृति के नियम जो होते हैं वो उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं कि मतलब ऐसे समाज में ये सब समाज के अनुकूल नहीं है, इसके समाज में रहने के लिए समाज जैसी ही उसी के नियम पर तुम्हें चलना होगा, तो वो उसमें बाधाएँ उत्पन्न करते हैं, इसलिए उन्हें दमित करता है। यानी उस, इसीलिए व्यक्ति को अपनी जो सेक्सुअल डिज़ायर होती है उसे दमित करना पड़ता है। और मन में भारी यौन ऊर्जा, वैसे का, मतलब ऐसा एडिबल फ्रायड कहते हैं कि मन में, मानव में ना भारी यौन ऊर्जा होती है। ऐसी स्थिति के कारण यौन ऊर्जा का दमन मनुष्य में अनगिनत मनोग्रंथियों और मनोरोगों का कारण बनता है। इससे बचने का एक ही उपाय कि यौन भावना का अबाध संतुष्टि, यानी जो फ्रायड हैं वो कहते हैं कि यौन भावनाओं का आबाद संतुष्टि होनी चाहिए, जो कि संभव ही नहीं है, क्योंकि आज मानव सभ्यता संस्कृति की जिस ऊंचाई पर पहुंच गया है वहां भी वह अपनी प्र-, प्राक्तन या आदिम संस्कारों वृत्तियों से मुक्त नहीं है। इसमें आदिम मानव पशु दोनों के संस्कार मौजूद है जिन्हें सभ्यता ने अपने पर्दे से छिपाया हुआ है, ठीक है। यानी इंसान अगर है तो उसे सभ्यता संस्कृति के दायरे में रहना पड़ता है, इसलिए मानव पर विचार करने, करते हुए उसकी अनुवांशिकता पर विचार करना होगा, ठीक है, करना चाहिए। तो फ्रायड के मत में नैतिकता एक प्रकार का सामाजिक नियंत्रण है जिससे मानव जीवन की सहज नैसर्गिक गति को बाधित कर रखा है। जब फ्रायड ना अपने विचार व्यक्त करते हैं ना तो उनके चिंतन में नैतिकता, आध्यात्मिकता कहीं भी नहीं होती, ठीक है। वो मुक्त उसमें कला और संस्कृति के क्षेत्र में भाव परिष्कार सिद्धांत को स्वीकार करते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद ये तो मतलब हमने फ्रायड के कुछ कुछ विचार थे, उसको पढ़ना ज़रूरी था ताकि हम फ्रायड को और ज़्यादा अच्छे से जान पाए। और जो इन्होंने कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, प्री कॉन्शियस की बात की है, उसको और ज़्यादा अच्छे से समझने के लिए चीज़ें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, इसीलिए मैंने इन पर आपको विस्तार से डिस्कस किया है, ठीक है। और फिर उसके बाद ना हम ना थोड़ा सा कंक्लूज़न में जानते हैं, जाते हैं और फिर हम क्या बोलते हैं इसको ख़त्म करेंगे यहाँ पर। तो हमें यहाँ पे पता चलता है कि फ्रायड ने स्पष्ट किया है कि यहाँ पे फ्रायड के जो भी जितने भी विचार हैं उनका कंक्लूज़न आ रहा है कि फ्रायड ने स्पष्ट किया है कि रोग का मूल कारण मनोग्रंथियाँ हैं, ठीक है। और समस्या है कि इन मनोग्रंथियों की आंतरिक गांठ को खोला कैसे जाए, है ना। यानी कि जो सेक, ऐसे मनो सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं वो पूरी नहीं होती, तो मनोग्रंथि के रूप में एक समस्या रोग बन जाता है। और इस रोग को जो फ्रायड वो कहते हैं कि कैसे खोला जाए, कैसे इस रोग को हटाया जाए, ख़त्म किया जाए। तो उसके लिए फ्रायड ने व्यवहारिक प्रयोग के द्वारा मुक्त विचार प्रवाह शैली की खोज की, जिसके अनुसार वे अंतर्मन में पड़े भावों को बाहर निकाल ले लाने का दावा करते हैं। अचेतन अवचेतन से, जिसे यानी कि अनकॉन्शियस से कॉन्शियस में आ जाने पर गांठ खोली जा सकती है और भावों का परिष्कार उदात्तीकरण किया जा सकता है। जैसे किसी में सेक्सुअल डिज़ायर होती है तो क्या किया जाए, उस पर्टिकुलर पर्सन की शादी कर दी जाए, ठीक है। ऐसे में क्या हुआ कि वो अनकॉन्शियस से कॉन्शियस माइंड में आ गया, ठीक है। वो अपनी सेक्सुअल डिज़ायर पूरी कर लेते हैं और मतलब ऐसा कि मतलब उसने उस लड़की को पसंद किया, ठीक है, उस लड़की से इसकी शादी करवा देते हैं, या इस लड़की ने उसको पसंद किया उससे उसकी शादी करवा देते हैं, तो कहीं ना कहीं वो उसका जो अनकॉन्शियस माइंड है उसका भयानक जो रूप है वो हमारे पास सामने नहीं आएगा। क्योंकि अगर क्या अगर वो किसी कोई लड़का किसी को पसंद करता है और वो वो उसको नहीं पा पाता तो कहीं ना कहीं वो उस पर एसिड अटैक कर देता है। ऐसी ऐसी चीज़ें हमें घटनाएँ देखने को मिलती है। तो फ्रायड का जो वो फ्रायड यही कहना चाहते हैं कि जो मन के अंदर भावना है ना उसको बाहर निकाले, वो उसका जितना पॉसिबल वे में उसका सॉल्यूशन हो सकता है उतना सॉल्यूशन करने का प्रयास करना चाहिए। फ्रायड जब ऐसी बातें करते हैं तो वहाँ पे नैतिकता, संस्कार आदि चीज़ें बीच में नहीं आती हैं, ठीक है। वो खुलकर इस पर बात करते हैं। और अचेतन से चेतन में आ जाने पर गांठ खोली जा सकती है और भावों का परिष्कार उदात्तीकरण किया जा सकता है। फ्रायड के चिंतन में नैतिकता, आध्यात्मिकता के लिए कहीं भी जगह नहीं है और कला साहित्य के क्षेत्र में वे भाव परिष्कार सिद्धांत को स्वीकार करते हैं।
ठीक है, यही सब चीज़ें मैंने यहाँ पर बताई। फिर इसके बाद अल्फ्रेड एडलर आ जाते हैं और एडलर को हम दूसरी वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हमने हमारी वीडियो ऑलरेडी लंबी हो चुकी है, बाकी जो मैंने नोट्स बनाए थे सब आपके सामने प्रॉपर प्रॉपर हैं ही। आ, इसी बुक से यहीं से मैंने बनाए जहाँ से मैं आपको पढ़ा रही हूँ, कहीं अलग से नहीं बनाए और इसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है। प्लीज़ आपको जो अच्छा लगे आप इसमें मेरे जो लिखे हुए हैं साइड वाले उससे बना लो या फिर आप अपने अलग से बना लो, जो भी जैसा लगता है आपको वैसे कर लो। लेकिन एग्ज़ाम में ये नोट्स टाइप ही अच्छे से ऐसे डायग्राम के थ्रू बनाना अच्छे मार्क्स मिलेंगे और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रही हूँ कि आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। इस क्वेश्चन में मनोविश्लेषणवादी आलोचना आया ना तो इसको छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है, इसको करना है। मैंने बहुत अच्छे से किया है, मैंने बहुत अच्छे से मेहनत की है इसके पीछे और स्पेशली आप लोगों के लिए किया है, तो प्लीज़ इसको अच्छे से कर लो और एग्ज़ाम में अच्छा लिखना। चलिए फिर अगले हम नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं। Take care, bye bye. Video अच्छी लगी हो तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के बीच शेयर करो। Thank you.